नमस्ते, आज मैं instant bread sweet dessert recipe लाई हूँ। उसके लिए मैंने एक कप शुगर ले लिया है और उसके अकॉर्डिंग मैंने वन एंड हाफ़ कप पानी डाला है। ये स्वीट बहुत ही जल्दी बन के रेडी हो जाता है, बहुत ही कम सामग्री से ये बनकर रेडी होता है। मैंने एक कटोरी शुगर वन एंड हाफ़ कप मैंने इसमें पानी डाले, इसे अच्छे से आप उबाल लीजिएगा। जब तक ये अच्छे से मेल्ट ना हो जाए, इसे आप कंटिन्यू चलाते हुए उबाल लीजिएगा। देखिए बिल्कुल इस तरह से ये रेसिपी बहुत ही जलकर बनकर रेडी हो जाती है। देखिए ये लगभग उबल गई। अब इसमें मैं फ्लेवर के लिए इलायची और थोड़ा सा लेमन, मुश्किल से उसके कुछ ड्रॉप हम इसमें यूज करने हैं। फिर मैंने इसमें फूड कलर डाला है ऑरेंज। अगर आपके पास केसर है तो केसर यूज कीजिएगा, उससे फ्लेवर और भी अच्छा आएगा। फिर मैंने इसमें ग्लूकोज जेल लिया है, ये कहीं भी बेकरी शॉप पे आसानी से मिल जाती है। इससे आपकी चाशनी जमेगी नहीं, ये ऑप्शनल है। देखिए हमें एक तार की चाशनी बनानी है। देखिए बिल्कुल इस तरह से बस, और आप अपने अकॉर्डिंग मीठा कम ज़्यादा कर सकते हैं। चलिए अभी तब ब्रेड ले लेंगे। ब्रेड को हमें उसके जो एजेस से कॉर्नर से इस तरह से हमें कट करके निकाल लेने हैं। देखिए बिल्कुल इस तरह से। आप अपने अकॉर्डिंग ब्रेड कम ज़्यादा ले सकते हैं, आपको जितना मन हो बनाने का उस हिसाब से बना सकते हैं आप। इसी तरह से सबके कॉर्नर निकाल लेंगे हम। फिर इधर हम मैंने इसको बीच से इसे स्लाइस कर लिया है। इससे इस तरह से हम सारे को स्लाइस करके हम रख लेंगे। इधर हम कढ़ाई को गर्म कर लेंगे। मैंने घी डाला है, आप इसे रिफाइन में भी फ्राई कर सकते हैं, पर घी में ज़्यादा अच्छा फ्लेवर आता है। ये बहुत ही जल्दी डीप फ्राई हो जाता है क्योंकि ये ब्रेड काफ़ी हल्की होती है, इसीलिए ये डिजर्ट बहुत ही बनकर जल्दी रेडी हो जाता है। जब भी आपको कुछ मीठा खाने का मन करे तब ये आप बनाकर खा सकते हैं। ये बहुत ही फटाफट बनकर रेडी होने वाला डिजर्ट है और बहुत ही यम्मी एंड डिलीशियस बनकर रेडी होता है। तो आप खाइए, बनाइए और अच्छी लगे तो प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और कमेंट करके बताएँ। देखिए कितना अच्छा ये गोल्डन कलर आया है। इसी तरह हमें इसे गोल्डन कलर करके हमें इसे निकाल लेना है। ध्यान रखिए इसमें घी रहती तो जितना हो सके दबा कर निकालें ताकि एक्स्ट्रा घी निकल जाए। और ऑयल एज ऑफ पेपर यूज करें ताकि जितना भी एक्स्ट्रा ऑयल या घी जिसमें भी आप फ्राई कर रहे हैं वो उसमें एब्जॉर्ब हो जाए। और हमेशा ब्रेड को हल्का सा प्रेस करके दबाकर ही उसे फ्राई कीजिएगा ताकि ये कुरकुरी आपकी फ्राई हो और ये खाने में भी बहुत ही टेस्टी हो। देखिए बिल्कुल इस तरह से हम इसे गोल्डन कलर तक अच्छे से हम इसे दबा दबा कर हम इसे अच्छे से फ्राई कर लेना। इसी तरह से हम सबको फ्राई कर लेंगे और फ्राई करके हम इसे साइड में ऐसे करके निकालेंगे। जब भी निकालें इसे हम हमेशा दबा कर निकालें ताकि जो भी एक्स्ट्रा घी है वो आपका निकल जाए। देखिए बिल्कुल इस तरह से हमें इसे निकाल लेना है। देखिए हमारा सारा फ्राई हो गया है। चलिए अब हम अपनी चाशनी लेंगे। उसमें जितना एक बार में इसमें जाता है उसी अकॉर्डिंग आप उसमें डाल दीजिएगा। देखिए बिल्कुल इस तरह से डालकर और आप इसे चाशनी को अच्छी तरह से ऐसे इसमें मिला दीजिए ताकि उसकी चाशनी और जब हमने ब्रेड फ्राई किया उसके अंदर वो चला जाए ब्रेड में।
ये स्वीट काफ़ी यमी एंड डिलीशियस बनती है और काफ़ी जल्दी बन जाती है तो आप इसे कभी भी कुछ मीठा खाने का मन हो तो बना सकते हैं। तो आपको अगर ये मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें and thank you so much मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। जिन्होंने नहीं किया प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, support करें। इसी तरह से हम अपना सारा ब्रेड इसमें डाल देंगे चाशनी में। आप चाहें तो इसमें थोड़ी देर के लिए छोड़ भी सकते हैं। अब मैंने थोड़ा सा ड्राई फ्रूट क्रश करके रखा है, वो मैं डेकोरेशन के लिए यूज करूँगी। ये देखिए हमारी स्वीट ब्रेड रेसिपी बनकर रेडी हो गई। अच्छी लगे तो लाइक।